नमस्कार साथियों, DIVYA GYAAN के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मेरा नाम है गिरीश मिश्रा और आप देख रहे हैं सहायक अध्यापक एलटी पर आधारित हमारी विशेष सीरीज शिक्षण अभिरुचि, जिसका आज का टॉपिक है विशेष आवश्यकता वाले अधिगमकर्ता, यानी जो स्पेशल नीड वाले लर्नर होते हैं वो हमारा टॉपिक है। एलटी का जो है बड़ा ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आइए शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम आरटीई एक्ट 2009 की बात करते हैं। निःशुल्क और अनिवार्य बाल शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 के अंतर्गत 6 से 14 वर्ष तक की आयु के प्रत्येक बच्चे को प्रारंभिक शिक्षा पूरी होने तक आसपास के विद्यालय में निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार दिया जाता है। इसके अतिरिक्त एसडीजी गोल यानी कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल संख्या 4 में निःशक्त बच्चों की शिक्षा हेतु सभी स्तरों पर समान रूप से पहुंच सुनिश्चित करने का लक्ष्य है। इस हेतु ऐसी शैक्षिक सुविधाओं का निर्माण और स्तरोन्नयन किया जाना है जो निःशक्तता के प्रति संवेदनशील हो और समावेशी परिवेश उपलब्ध कराती हो। इसी प्रकार आरपीडब्ल्यूडी एक्ट 2016 के अनुच्छेद 16 एवं अनुच्छेद 17 में विशिष्ट आवश्यकता वाले बच्चों की शिक्षा हेतु शैक्षणिक संस्थानों के कर्तव्य एवं समावेशी शिक्षा को प्रोत्साहन करने हेतु उपाय किए गए हैं। तो ये जो संवैधानिक जो है जो प्रबंध किए गए हैं उनके बारे में है। आगे बढ़ते हैं। अब देखो, विशिष्ट जो बालक होते हैं, विशेष बालक होते हैं, वो आप कैसे उनको पहचानोगे कि वो विशिष्ट बालक हैं? तो उनके कुछ लक्षण होते हैं। क्या-क्या लक्षण होते हैं? वो चिंताग्रस्त होते हैं, शर्मीले हो सकते हैं, एकाकी अलग रहने वाले हो सकते हैं, कभी-कभी जो है उनमें उग्रता आती हो, आत्मकेंद्रित होते हों, निष्क्रिय रहते हों, स्थित रहते हों, सामूहिक में इमोशनल ज़्यादा होते हों, अंतर्मुखी होते हों, अपनी बात बाहर ना बोलते हों, निराशावादी होते हों। अगर ये इतनी सारी चीज़ें किसी बालक में देखने को मिलती है तो इसका मतलब है कि वह बालक विशिष्ट बालक है और विशेष आवश्यकता वाले अधिगमकर्ता के अंतर्गत आता है। तो आगे बढ़ते हैं हम। अब देखो, जो विशेष आवश्यकता वाले अधिगम करते हैं इनमें कौन-कौन से जो है बच्चे आते हैं, तो इसमें सबसे पहले आते हैं प्रतिभाशाली बच्चे, जो गिफ्टेड चिल्ड्रन होते हैं। क्योंकि जो ये गिफ्टेड चिल्ड्रन होते हैं, अब ये कोई इस प्रकार से ये कोई वो नहीं है जी कि हम वो नहीं कह सकते हैं कि इसमें सिर्फ अच्छे ही आते हों, ठीक है। तो हम ये कह सकते हैं कि ये, ये इनको विशेष जो है ध्यान देने की आवश्यकता होती है। हमेशा विशेष आवश्यकता इनको होती है अधिगम करते वक्त, क्योंकि हम बच्चों को सामान्य बच्चों की तरह इन्हें नहीं पढ़ा सकते हैं, क्योंकि इनका जो आईक्यू लेवल है, इनका मानसिक स्तर है, सामान्य बालकों की अपेक्षा ये एक स्तर या दो स्तर या तीन स्तर ऊपर ही होता है। अगर आप इन्हें सामान्य बालकों के साथ पढ़ाएंगे, उनके जैसा पढ़ाएंगे, तो ये जो है पढ़ाई का जो है लाभ नहीं ले पाएंगे और इनमें जो है धीरे धीरे निगेटिविटी आनी शुरू हो जाएगी। तो देखिए क्या होते हैं, समाज में एक बहुत ही भ्रांत धारणा फैली हुई है कि उच्च मानसिक क्षमता युक्त प्रतिभाशाली बच्चे विशेष क्षमता से विभूषित होते हैं और उनकी वरीयता का कारण उनमें अंतर्निहित जो है कुछ क्या होता है, गुण होते हैं। उनमें जो अंतर्निहित कुछ गुण होते हैं वो होते हैं या फिर विशिष्ट क्षमताएं। परंतु वास्तव में स्थिति ऐसी नहीं है। यद्यपि कि विशिष्ट प्रतिभाशाली बच्चों में स्वयं में ही कुछ हद तक उनमें अंतर्निहित क्षमताओं में काफ़ी भिन्नता होती है। यही नहीं, प्रत्येक बच्चे में अंतर्निहित कोई क्षमता उसमें अंतर्निहित दूसरी क्षमता से ज़्यादा बेहतर होती है। मनोवैज्ञानिकों ने इन्हें अत्यंत वरीय एवं प्रतिभावान दो वर्गों में इनकी बुद्धि लब्धि आईक्यू के आधार पर विभाजित किया। तो अब देखो जो विशेष, जो ये विशेष आवश्यकता वाले बाल, बालक में गिफ्टेड बच्चे हैं, उनको जो है जो मनोवैज्ञानिक हैं इन्होंने दो भागों में इन्हें बांटा हुआ है। कैसे बांटा हुआ है? यद्यपि यह वेरी सुपीरियर, जिनका आईक्यू लेवल 130 से एक सौ उनचालीस के बीच, 140 के बीच होता है, उनको उन्होंने सुपर वेरी सुपीरियर कहा और गिफ्टेड को कहा, क्या कहा, 140 से अधिक का, का, कहा। और ये जो वर्गीकरण किया ये स्टैनफोर्ड बिने ने किया। बुद्धि लब्धि के आधार पर वर्ष उन्नीस सौ सैंतीस में इन्होंने ऐसा किया, पर इसकी उच्चतर एवं निम्नतम सीमाओं पर कोई निश्चित मा, मा, मापदंड नहीं है कि हाईएस्ट इतना हो सकता है और लोवेस्ट इतना हो सकता है, ऐसा कुछ नहीं। इनके बीच में जो आते हैं उनको उन्होंने गिफ्टेड चिल्ड्रन कहा, यानी कि 140 से ज़्यादा अगर उनका आईक्यू है तो इसका मतलब वो गिफ्टेड चाइल्ड हैं या गिफ्टेड जो है बच्चे हैं, अधिगम करते हैं। और 130 से 140 के बीच में तो इसका मतलब वो वेरी सुपीरियर है। इसी अनुसार टर्मन की परिभाषा है। क्या कहते हैं टर्मन महोदय? टर्मन कहते हैं कि प्रतिभाशाली बालक वह है जिसकी बुद्धि लब्धि 140 से अधिक है। जिसकी बुद्धि लब्धि 140 से अधिक है इसका मतलब वो गिफ्टेड चाइल्ड है, ये कहते हैं टर्मन। आगे बढ़ते हैं। अब्दुल रऊफ के अनुसार प्रायः उच्च बुद्धि लब्धि को प्रतिभाशाली का संकेत माना जाता है, अतः प्रतिभाशाली बच्चे शब्द का अभिप्राय बच्चे की उच्च बुद्धि लब्धि से किया जाता है। तो अब्दुल जो रऊफ है इन्होंने क्या कहा, जिनकी उच्च बुद्धि हाई जो इंटेलिजेंट क्वेश्चन है, यानी कि हाई आईक्यू जिनका है वो सभी किसके अंतर्गत आते हैं, वो सभी आते हैं गिफ्टेड चाइल्ड के अंतर्गत। कार्ल क्या कहते हैं? कार्ल कहते हैं कि वह बच्चा या वह प्रत्येक बच्चा जो अपने आयु स्तर के बच्चों में किसी योग्यता में अधिक हो और जो हमारे समाज के लिए महत्वपूर्ण नया योगदान कर सके, ऐसा बच्चा या ऐसा चाइल्ड गिफ्टेड चाइल्ड होता है। यानी कि क्या कह रहे हूँ, जो सामान्य बच्चों की योग्यता से अधिक होना चाहिए और हमारे समाज के लिए महत्वपूर्ण योगदान कर सके, तो ऐसा बच्चा भी गिफ्टेड चाइल्ड के अंतर्गत आता है।
इसी प्रकार विट्ठी के अनुसार विट्ठी महोदय क्या कहते हैं, वो कहते हैं प्रतिभाशाली बालक की उपलब्धि संगीत, कला, सामाजिक नेतृत्व आदि कार्यों में लगातार उत्तम होते रहती है। तो विट्ठी वो बोले कि संगीत, कला, सामाजिक नेतृत्व आदि में जिनकी जो है उपलब्धि है लगातार अच्छी होती जाती है, उनको गिफ्टेड चाइल्ड कहते हैं। आगे बढ़ते हैं, प्रतिभाशालक प्रतिभाशाली बालक की विशेषता यानी कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ गिफ्टेड चिल्ड्रन, इनकी क्या विशेषताएं होती हैं? तो इनकी विशेषताएं क्या होती हैं, देखिए इनकी विशेषताओं में पहला है शारीरिक संतुलन इनका अच्छा होता है, उच्च वंशानुक्रम हेरिडिटी से इनसे बहुत अच्छे से गुण मिले होते हैं, इनकी रुचियां अच्छे दर्जे की होती हैं, संवेगात्मक ये इमोशनली जो है स्ट्रांग होते हैं, अध्ययन में योग्यता इनकी अच्छी होती है, विद्यालयी विशेषताओं में ये उच्च से भी उच्च होते हैं, बौद्धिक विशेषताओं में तो ये उच्च होते ही हैं, व्यक्ति व्यक्तित्व जो है इनका जो है बहुत अच्छा होता है, आकर्षक होता है, कम मार्गदर्शन की इनको आवश्यकता होती है, छोटे हिंट से ही ये जो है बहुत चीज़ें सीख जाते हैं और आत्म आलोचक एवं हास्य हास्यमयी होते हैं, यानी कि अपनी जो कमियों पर खुद जो है अपना आत्मा आत्मा अवलोकन करने वाले होते हैं और हास्यमयी होते हैं कि किसी भी चीज़ को लेकर ज़्यादा गंभीर नहीं होते। तो ये विशेषताएं हैं गिफ्टेड या गिफ्टेड चाइल्ड की जो होते हैं। आगे बढ़ते हैं। अब देखो, पहला हमने गिफ्टेड चाइल्ड पढ़ा विशेष आवश्यकता वाले अधिगमकर्ता में, दूसरे हैं धीमी गति से सीखने वाले बच्चे। अब देखो, कुछ बच्चे ऐसे होते हैं वो सामान्य बच्चों की तरह नहीं होते हैं, वो उनकी जो गति होती है सीखने की वो सामान्य बालकों से थोड़ा कम होती है, तो इसलिए उन्हें slow learner gift slow learner children कहते हैं, क्योंकि जो गिफ्टेड होते थे वो सामान्य से ऊपर थे और जो स्लो लर्नर हैं वो सामान्य से थोड़ा नीचे। तो ये कहने का आशय है, मनोवैज्ञानिक क्रिक उन्नीस सौ बासठ ने सामान्य एवं प्रतिभाशाली बच्चों की पहचान उनके द्वारा सीखे गए कार्यों को सीखने की गति के आधार पर की। इन्होंने शैक्षिक सफलता एवं शैक्षिक निष्पत्ति को आधार माना और कहा, यदि सामान्य बच्चे की शैक्षिक उपलब्धि अपने आयु वर्ग से कम है तब उसे धीमी गति से सीखने वाला माना जाता है। क्या कह रहा है, यदि सामान्य बच्चे की शैक्षिक उपलब्धि अपने आयु वर्ग से कम है तब उसे धीमी गति से सीखने वाला माना जाता है। इसके अतिरिक्त यदि बालक का विकास, समायोजन, आत्मनिर्भरता अपनी आयु वर्ग के बच्चों से कम है तब इन्हें मंद अधिगामी या धीमी गति से सीखने वाला बच्चा कहा जा सकता है। यदि बालक सामान्य कक्षा कक्ष में अपने आप को समायोजित नहीं कर पाता तो ऐसे बच्चों को धीमी गति से सीखने वाला बच्चा कहा जाता है। इसमें वे बच्चे भी सम्मिलित होते हैं जिनके सीखने की गति धीमी हो और योग्यता भी सीमित हो। तो ऐसे बच्चे क्या होते हैं, ये होते हैं स्लो लर्नर, यानी धीमी गति से सीखने वाले बच्चे। तो सिंपल सी बात है कि आप एक क्राइटेरिया बना दीजिए सामान्य का, अगर जो बच्चा सामान्य से सामान्य बच्चों से ज़्यादा ऊपर की क्लास, जैसे अगर सिक्स क्लास का पैमाना आपने बना रखा है, मान लो सिक्स क्लास का कोई बच्चा है और वो अगर सेवन्थ क्लास के बच्चों की जो है समस्याओं को हल कर दे रहा है तो इसका मतलब वो गिफ्टेड है। और सिक्स क्लास का बच्चा अगर फिफ्थ क्लास के बच्चों की ही जो है समस्याओं को हल कर कर पा रहा है, इसका मतलब वो स्लो लर्नर है। तो सिंपल सी बात है, इसमें ज़्यादा जो है सोचने की आवश्यकता नहीं है। आगे बढ़ते हैं, इनकी विशेषताएं क्या होती हैं जो स्लो लर्नर होते हैं। तो सबसे पहले शारीरिक विशेषताएं हैं। तो शारीरिक विशेषताओं में देखो सिंपल सी बात है, अब कुछ ना कुछ कमी होगी तभी ऐसा हो रहा है, यानी कि उनमें मानसिक जो है कुछ कमी हो सकती है, उनके शारीरिक से संबंधित हो सकती है या फिर मिश्रित दोनों हो सकती है। तो अगर ऐसा है किसी बच्चे में तो उसमें स्लो लर्नर लर्नर वाली एबिलिटी आ जाती है। आगे बढ़ते हैं, धी, धीमी गति से सीखने वाले बच्चों की पहचान की कुछ प्रमुख विधियां निम्न निम्नवत हैं। अब देखो जैसे कारण तो हो गया उसका, मानसिक भी हो सकता है, शारीरिक भी हो सकता है, दोनों भी हो सकते हैं। और उनकी पहचान आप कैसे करेंगे कि ये जो है स्लो लर्नर हैं, तो उसके लिए पहचान करने का एक तरीका है निरीक्षण प्रविधि। आप उसका निरीक्षण करके चेक कर सकते हैं। चिकित्सा परीक्षण का पता कर सकते हैं कि इसे कुछ मानसिक या कुछ रोग तो नहीं है, कुछ शारीरिक रोग तो नहीं है, आप उसके चिकित्सा परीक्षण कर सकते हैं। बुद्धि परीक्षण कर सकते हैं। आईक्यू टेस्ट अब बन चुके हैं, बहुत से जो है आईक्यू टेस्ट बन चुके हैं, तो आप उससे पता कर सकते हैं कि बच्चा सामान्य से, आपको पता है सामान्य जो आईक्यू माना जाता है नब्बे से एक सौ दस माना जाता है, तो आप इससे पता कर सकते हैं, इससे पता कर सकते हैं कि बच्चा नीचे है या ऊपर है। इसी प्रकार से एकल अध्ययन विधि, अगला क्या है, एकल अध्ययन विधि। एकल अध्ययन विधि से भी आप पता कर सकते हैं, व्यक्तिगत उसका परीक्षण कर सकते हैं, शैक्षिक परीक्षण कर सकते हैं। तो इतने एक दो तीन चार पाँच और छः तरीके यहाँ दिए गए हैं। इन छः तरीकों का प्रश्न आएगा एग्जाम में कि जो स्लो लर्नर हैं उनको आप कैसे पता करेंगे कि ये स्लो लर्नर है, किन विधियों का उपयोग करेंगे। तो सिंपल सी बात है, निरीक्षण विधि, चिकित्सा परीक्षण विधि, बुद्धि परीक्षण, एकल अध्ययन विधि, व्यक्तित्व परीक्षण और शैक्षिक परीक्षण। इन छह विधियों के द्वारा हम पहचान सकते हैं कि कोई बच्चा स्लो लर्नर है या फिर नहीं है। आगे बढ़ते हैं, धीमी गति से सीखने के कारण। अब कारण क्या हो सकते हैं, बोले कि क्या कारण हो सकते हैं, ठीक, जो इससे पहले मैंने कहा था कुछ कारण तो हो सकते हैं शारीरिक संबंधित और मानसिक संबंधित या दोनों संबंधित। और कुछ कारण क्या हैं, आप चेक कर सकते हैं उसकी आर्थिक स्थिति या आपकी उसके परिवार की स्थिति क्या है, उसका अवलोकन कर सकते हैं। संवेगात्मक घटक, कोई इमोशनली वीक है तो इमोशनली अनस्टेबल है, कैसा बच्चा है, इससे आप चेक कर सकते हैं। इसका जो चेक नहीं करना, इससे आपको कारण पता चल सकता है। व्यक्तिगत उसके कुछ पर्सनल रीजन हो सकते हैं, परिवार के सदस्यों का मानसिक स्तर हो सकता है, तो इनके द्वारा जो कारण बनता है कोई भी व्यक्ति स्लो लर्नर बन सकता है, कोई भी बच्चा स्लो लर्नर बन सकता है। आगे बढ़ते हैं, धीमी गति से सीखने वाले बच्चों की समस्याएं क्या-क्या हो सकती हैं, तो कहाँ-कहाँ उनको जो है समस्याएं आ सकती हैं, तो कहाँ-कहाँ आ सकती है, ज्ञानात्मक अधिगम में समस्या आ सकती है, भाषा एवं वाणी में समस्या आ सकती है, श्रवण सुनने और प्रत्यक्षीकरण, प्रत्यक्षीकरण यानी किसी चीज़ को देखना, साक्षात देखना, उस, उसमें उनमें समस्याएं आ सकती है, दृष्टि एवं व्यवहारिक समस्याएं उनमें आ सकती हैं। आगे बढ़ते हैं, अगले बच्चे इसके अंतर्गत आते हैं पिछड़े बच्चे। पहले हमने कहा था गिफ्टेड आगे, दूसरे स्लो लर्नर आगे, तीसरे आगे बैकवर्ड, पिछड़े बच्चे। ये क्या होते हैं? पिछड़े बच्चों से अभिप्राय शैक्षिक रूप से पिछड़े बच्चों के रूप में लगाया जाता है। पिछड़े बच्चों को परिभाषित करने के लिए बुद्धि लब्धि आईक्यू के स्तर का प्रयोग नहीं किया जाता है, बल्कि निष्पत्ति या शैक्षिक लब्धि को आधार माना जाता है। देखिए, एक आप, आपने सुना होगा ओबीसी सुना होगा आपने, ओबीसी अदर बैकवर्ड क्लास। तो जो ये बैकवर्ड चाइल्ड है उनका, उसका इस ओबीसी से कोई मतलब नहीं है, पिछड़े क्षेत्र से कोई मतलब नहीं है उसमें, ठीक है। इसमें जो है पिछड़े क्षेत्र का पता लगाने के लिए हम आईक्यू टेस्ट भी नहीं करते हैं, तो जो आईक्यू टेस्ट है इसको भी हम नहीं करते हैं, आईक्यू टेस्ट भी उसके लिए सही नहीं है, ठीक है, आईक्यू टेस्ट भी नहीं करते हैं इसके लिए। तो इसके लिए हम शैक्षिक निष्पत्ति यानी उससे जो एजुकेशन से संबंधित क्वेश्चन पूछेंगे, ठीक है, जैसे वो क्लास सिक्स में पढ़ रहा है तो सिक्स से संबंधित जो कॉन्सेप्ट होंगे उनको पूछेंगे उससे, यदि वो बता पाता है तो ठीक है, अगर वो नहीं बता रहा है, बिल्कुल नहीं बता पा रहा है, तो इसका मतलब शैक्षिक रूप से पिछड़ा हुआ है, इसलिए उसे पिछड़े बच्चे की श्रेणी में लाएंगे। आईक्यू टेस्ट नहीं करेंगे क्योंकि उसे वो चीज़ें आ सकती है, लेकिन कुछ कंडीशन के कारण उसे वो चीज़ें नहीं आ रही, तो शैक्षिक रूप से पिछड़ा है, ठीक है, और चीज़ों से नहीं पिछड़ा है, वो शैक्षिक रूप से ही पिछड़ा है। तो इसमें जो है सिरिल बल्ट हैं कोई मनोवैज्ञानिक, वो कहते हैं कि पिछड़े बच्चे वो हैं जिनकी शैक्षिक बुद्धि लब्धि या शिक्षा अंक पिचासी से कम हो। अब देखो पहले परिभाषा में कहा गया कि आईक्यू टेस्ट से हम पता नहीं करते हैं, फिर भी सिरिल बल्ट हैं, उन्होंने एक्सपेरिमेंट से देखा कि ऐसे बच्चों का जो आईक्यू टेस्ट, आईक्यू लेवल है वो जो 85 से कम आ रहा है, ठीक है, यानी सामान्य से थोड़ा कम, सामान्य से ज़्यादा, क्योंकि नब्बे से ऊपर तो आपके सामान्य में आ जाता है, तो नब्बे से थोड़ा कम यानी पिचासी से कम हो रहा है, तो ऐसे बच्चों को पिछड़ा उन्होंने कहा। आगे बढ़ते हैं, आगे देखिए, शैक्षिक शैक्षिक रूप से पिछड़ापन निम्न निम्नवत दो प्रकार का होता है। तो देखो दो टाइप का शैक्षिक पिछड़ापन होता है, एक सामान्य होता है और एक विशिष्ट होता है। तो सामान्य में क्या आता है? सामान्य में आता है इस प्रकार का बच्चा सभी पक्षों में पिछड़ा दिखाई देता है, वह लगभग कक्षा कक्ष के सभी विषयों में पिछड़ जाता है, पाठ्यक्रमांतर क्रियाओं में उसे कोई सफलता नहीं मिलती या वह उनमें भाग नहीं लेता है। इसका मतलब जो सामान्य पिछड़ापन है ये सभी सब्जेक्ट में बच्चे की जो अचीवमेंट है वो जो है बहुत ही कम होती होगी, इसलिए उसे सामान्य पिछड़ापन कहते हैं। अब बात करते हैं विशिष्ट पिछड़ापन। नाम से लग रहा है विशिष्ट, किसी विशिष्ट क्षेत्र में हो गए। विशिष्ट पिछड़ेपन में बच्चा किसी एक विशेष विषय या पक्ष में पिछड़ता है। सभी विषयों में पिछड़ने के बजाय किसी विशेष विषय में किसी कारणवश वह सामान्य बच्चों के साथ नहीं चल पाता और वह उस विषय में उसकी तुलना में पिछड़ जाता है। तो पर्टिकुलर एक विषय में वो जो है कमज़ोर है, उसके कुछ कारण हो सकते हैं, तो इसलिए उसे विशिष्ट पिछड़ापन कहते हैं। अब देखिए शैक्षिक पिछड़ेपन का कारण क्या है, तो क्या कारण है इसमें देखते हैं। शैक्षिक पिछड़ेपन के बाह्य कारकों का पता लगाने के लिए बच्चे के सामाजिक, आर्थिक, माता-पिता की शिक्षा का स्तर एवं सत्र में बच्चे की उपस्थिति कितनी रही, विद्यालय में प्रवेश का समय क्या रहा, इन सभी की गणना के द्वारा हम शैक्षिक पिछड़ेपन को पता कर सकते हैं। तो ये कारण हो सकते हैं। क्या क्या कारण? सामाजिक कारण है, आर्थिक कारणों से पता कर सकते हैं, ठीक है। माता पिता का शिक्षा स्तर क्या है, बच्चे की साल भर उसकी उपस्थिति क्या रही है और विद्यालय में उसने पहले प्रवेश लिया है या फिर बाद में प्रवेश लिया, इसका भी सीधा प्रभाव शैक्षिक पिछड़ेपन में पड़ता है। आगे बढ़ते हैं, समस्यात्मक बालक। देखो तीन हमने विशेष आवश्यकता वाले अधिगमकर्ता पढ़ दी हैं, जिनमें गिफ्टेड चाइल्ड था, दूसरा स्लो लर्नर था और तीसरे वाले थे पिछड़े बच्चे, यानी कि जो शैक्षिक रूप से पिछड़े होते हैं। आगे बढ़ते हैं, अगले हैं समस्यात्मक बालक, जिन्हें कि प्रॉब्लमेटिक चिल्ड्रन भी कहते हैं। इसमें क्या है, समस्यात्मक बच्चों से हमारा तात्पर्य उन बच्चों से है जो परिवार एवं कक्षा व विद्यालय में भली भांति की समस्याएं उत्पन्न करते हैं। ऐसे बच्चों का व्यवहार सामान्य प्रकार के बच्चों से भिन्न होता है। वे वातावरण के साथ अपने आप को समायोजित नहीं कर पाते हैं। ऐसे बच्चे अपने अध्यापकों के लिए समस्या बने रहते हैं। समस्यात्मक बच्चे कई प्रकार से हो सकते हैं, जैसे क्या कुछ भी समस्या उत्पन्न कर सकते हैं, चोरी कर सकते हैं, झूठ बोल सकते हैं, ज़्यादा गुस्सा कर सकते हैं, विद्यालय से भागने वाले बच्चे हो सकते हैं, गृह कार्य न करने वाले बच्चे हो सकते हैं और क्लास में और या स्कूल में देर से आने वाले बच्चे हो सकते हैं। तो समस्यात्मक बच्चों के समस्यात्मक व्यवहार के कारणों को जानकर ऐसे बच्चों के व्यवहार में सुधार लाया जा सकता है। प्रायः बच्चा आवश्यकता पूरी न होने पर अत्यधिक लाड़ प्यार में, कठोर अनुशासन के कारण या असुरक्षा की भावना के कारण विभिन्न प्रकार का समस्यात्मक व्यवहार करता है। समस्यात्मक बच्चों को उनके समस्यात्मक व्यवहार के लिए प्रताड़ित अथवा शारीरिक दंड न देकर मनो मनोवैज्ञानिक ढंग से शिक्षा देनी चाहिए। अब देखिए, सोचने वाली बात है, ये जो बच्चे हैं समस्यात्मक बच्चे हैं, इनमें किसी भी प्रकार का ऐसा कोई कमी नहीं है, उनको शारीरिक कमी भी नहीं है, मानसिक कमी भी नहीं है और शैक्षिक रूप से पिछड़े भी नहीं हैं, लेकिन ये हमेशा समस्या उत्पन्न करते हैं। जो है कोई भी समस्या क्लास में भी समस्या करते उत्पन्न करते हैं, घर में भी समस्या उत्पन्न करते हैं, समाज में भी समस्या उत्पन्न करते हैं। तो इनको टैकल करने के लिए आपको उनको शारीरिक दंड नहीं देना, बल्कि मनोवैज्ञानिक ढंग से ही इसकी शिक्षा देनी चाहिए। तो इसमें एक मनोवैज्ञानिक हैं <coughs> बेलस्टाइन, ये कहते हैं कि समस्यात्मक बच्चे वे बच्चे हैं जिनके व्यवहार तथा व्यक्तित्व इस सीमा तक असामान्य होते हैं कि वे घर, विद्यालय तथा समाज में समस्याओं के जनक बन जाते हैं। तो देखिए, सिर्फ ये विद्यालय की समस्या नहीं है, कक्षा कक्ष की समस्या नहीं है, वो घर और समाज में भी इसी प्रकार के होते हैं। तो इनकी पहचान कैसे की जाए, सबसे पहले देखते हैं। <coughs> जो समस्यात्मक बच्चे हैं इनकी पहचान कैसे किया जाए। सबसे पहले वही निरीक्षण विधि, आप उनकी क्रियाकलापों का निरीक्षण करते रहिए। साक्षात्कार द्वारा, उनका जो इंटरव्यू द्वारा पता करिए कि क्या है। संचयी अभिलेख, जैसे संचयी अभिलेख आप उनका केस स्टडी बना सकते हैं, पोर्टफोलियो तैयार कर सकते हैं, उससे संबंधित जो है प्रश्न उनके माता पिता, उसके दोस्तों से, उसके आस पड़ोस वालों से पता करके जो एक संचयी अभिलेख तैयार कर सकते हैं। मनोवैज्ञानिक परीक्षण होते हैं इनके लिए, उनका प्रयोग किया जा सकता है। अभिभावकों, शिक्षकों तथा मित्रों से वार्तालाप किया जा सकता है। कथात्मक अभिलेख, तो उससे संबंधित जो है एक रिपोर्ट टाइप की बनाकर आप इसकी पहचान कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। अब देखो, जो ये समस्यात्मक बालक होते हैं ये अपना ये व्यवहार किस कारण से करते हैं, तो क्या कारण इसमें हो सकते हैं, तो क्या कारण हो सकते हैं। देखिए, सामाजिक तथा परिवेशी कारक, तो सामाजिक और परिवेशी कारक हो सकते हैं। अगर उसके समाज में इस प्रकार की समस्या उत्पन्न करने वाली चीज़ें होती हों, या फिर वो आपराधिक पृष्ठभूमि वाले परिवार से आता हो, या फिर हो सकता है जो है उसका आस पड़ोस इस प्रकार का हो कि वो ऐसा बनने के लिए उस जो है उसको प्रेरित करता हो। आनुवांशिक कारण हो सकते हैं, वही मैंने कहा आनुवांशिक, कोई आनुवांशिक जो है किसी जैसे कोई फैमिली है, ठीक है, तो वो जो है अगर ऐसी माफिया वाली फैमिली है तो लगातार वो ऐसी आई है तो उनके परिवार में अपने आप वो चीज़ें आ सकती हैं। स्वभाव संबंधी संवेगात्मक कारक हो सकते हैं और शारीरिक कारण हो सकते हैं। इन कारणों से कोई भी बच्चा समस्यात्मक बच्चा बन पाता है। आगे बढ़ते हैं, इनको शिक्षा कैसे दी जाए, समस्यात्मक बच्चों को शिक्षा कैसे दी जाए, तो सबसे इम्पोर्टेंट है ये। और सबसे अब थ्योरिकल चीज़ें लिखी हुई है लेकिन प्रैक्टिकल बहुत मुश्किल होता है ऐसे बच्चों को टैकल करना, लेकिन फिर भी एक अच्छा शिक्षक है वही है जो ऐसे जो है समस्याओं को हल करे और ऐसी चुनौतीपूर्वक कार्यों को करे, और जब वो इन चीज़ों को टैकल करना जान लेता है तो वो एक अच्छा अध्यापक बन पाता है। तो देखिए क्या कैसे उनको टैकल किया जाए, तो उनको टैकल करने के लिए है माता पिता को बच्चों के प्रति प्रेम, सहानुभूति तथा सहयोगात्मक व्यवहार करना चाहिए। लेकिन आमतौर पर होता है इसका उल्टा है, अगर बच्चा समस्यात्मक उत्पन्न करता है तो हर कहीं से उसे प्रताड़ना मिलती है और उस प्रताड़ना के कारण वो सुधरने की जगह और ज़्यादा बिगड़ जाता है। बच्चों की मूल प्रवृत्तियों का दमन न करके उसका समन या परिशोधन किया जाना चाहिए। अब देखिए, अगर उसका गुस्सा ज़्यादा आ रहा है तो उसके गुस्से को एकदम रोकने की कोशिश नहीं करना चाहिए, बल्कि उसमें परिमार्जन यानी उसमें सुधार करना चाहिए। अगर आप सुधार करेंगे तो सुधार के द्वारा उसमें आप देखेंगे कि धीरे धीरे उसकी वो प्रवृत्ति जो है धीरे धीरे छूटनी प्रारंभ हो जाएगी। आगे बढ़ते हैं।
बच्चों को अच्छे कार्य के लिए प्रोत्साहन तथा पुरस्कार दिया जाना चाहिए। और आमतौर पर होता है क्या, जो समस्यात्मक बालक अगर कभी गलती से अच्छा काम कर भी दिया जाए तो उससे जो है उसकी जो है वो नहीं मिलता, बोला अरे कभी हो गया इसके उस जो है इसने कर ऐसे ही कर दिया, वो ऐसे करता थोड़ा, ये तो हर वक्त बुरे काम ही करता है, ठीक है। ऐसे उलाहने उसे नहीं देने, उसके अच्छे कार्य के लिए उसे प्रोत्साहन तथा पुरस्कार दिया जाना चाहिए। अगला है बच्चों के सहयोगों सहयोगियों का गुप्त निरीक्षण रखना चाहिए। जो ऐसे बच्चे हैं वो किन के साथ उठ रहे हैं, किन के साथ बैठ रहे हैं, इसका ध्यान रखना है और उसे उन्हें बताए बिना। जैसे आपने इससे पहले एक मूवी आई थी जो संजय दत्त पर आधारित बनी थी, रणबीर कपूर ने बनाई थी, तो उसमें जो संजय दत्त को ड्रग्स का जो वो बनाता है, को ड्रग्स लेने का जो आदि बनाता है, जो व्यक्ति बनाता है, तो उसमें जो है उसके जो फादर रहते हैं संजय दत्त के, तो वो लगातार निगरानी करते हैं। वो देखते हैं कि जो उनका साथी है वो जो है दोनों तो ड्रग्स ले रहे हैं, लेकिन जो उसका ड्रग्स था वो सिर्फ पाउडर था और जो संजय दत्त जिस ड्रग्स को लेता था वो उसमें जो है ड्रग्स की मात्रा थी, जिससे कि वो जो है बिल्कुल ही बिल्कुल अंधेरे में चले गया था और उसमें कुछ प्रभाव नहीं पड़ रहा था, बाद में फिर पता चला था। तो ऐसे ही हर व्यक्ति को, हर पेरेंट्स को अपने बच्चों के सहयोगियों पर नज़र रखना चाहिए कि वो उनके जो साथी हैं, सहयोगी हैं, किस तरीके के हैं। अगर वो क्या उनका हाथ तो नहीं है उसे बिगाड़ने में, अगर है तो उसे सचेत कर देना चाहिए। आगे बढ़ते हैं। समस्यात्मक बालकों या फिर विशेष आवश्यकता वाले अधिगमकर्ता में अगले जो बच्चे आते हैं वो आते हैं दिव्यांग बालक, जिन्हें फिजिकली डिसेबल्ड चिल्ड्रन कहते हैं। तो ऐसे कुछ बालकों में जन्म से शरीर के किसी अंग में दोष होता है या बाद में किसी बीमारी, दुर्घटना, आपात या चोट लगने के कारण उसके शरीर का अंग दोषयुक्त हो जाता है, दिव्यांग बालक कहलाते हैं। इसमें डॉक्टर एस एस माथुर के अनुसार एक व्यक्ति जो शारीरिक दोष से इस प्रकार ग्रसित हो कि वह उसके सामान्य क्रियाओं में भाग लेने में बाधा डालता है, उसको विकलांग कहा जाता है। इसी प्रकार क्रो एंड क्रो क्या कहते हैं, वे बालक जिनके शारीरिक दोष उन्हें सामान्य क्रियाओं को करने से रोकते हैं अथवा सीमित करते हैं, उन्हें शारीरिक अक्षमता से युक्त बालक कहा जाता है। इसी प्रकार विकलांगजनों के अधिकारों की सुरक्षा हेतु यूनाइटेड संयुक्त राष्ट्र यानी यूनाइटेड नेशन द्वारा पारित की गई कन्वेंशन UNCRPD 2006 के अनुसार विकलांगता का संबंध उन सभी व्यवहारगत तथा पर्यावरण बाधाओं से है जो व्यक्ति को समाज में अन्य लोगों के साथ एक समान आधार पर उनकी पूर्ण और प्रभावी भागीदारी से रोकती है। इसी प्रकार वेडल उन्नीस सौ छियासठ सॉरी वेडल उन्नीस सौ छियानवे ने अपनी पुस्तक द रिजेक्टेड बॉडी में विकलांगता को एक सामाजिक घटना बताया है। हमारे देश में 1 अप्रैल 2010 को निःशुल्क व अनिवार्य शिक्षा अधिनियम 2009 यानी कि आरटी एक्ट 2009 लागू है, जिसके अनुसार अनुच्छेद 21 ए के तहत प्रत्येक 6 से 14 वर्ष के बालक बालिकाओं को निःशुल्क व अनिवार्य शिक्षा का अधिकार प्राप्त है। जबकि जो नई शिक्षा नीति 2020 आई है, इसके अनुसार कहा गया है कि प्रत्येक तीन से 18 वर्ष तक की आयु के बालक बालिकाओं को निःशुल्क व अनिवार्य शिक्षा की बात कही गई है। जबकि आर टी जो आर टी दो हज़ार नौ है, इसमें ये तो जो छः से चौदह साल के बालक हैं, सामान्य बालक हैं, इनमें जो ये दिव्यांग बालक हैं, अगर इनकी संख्या आप देखेंगे तो वहाँ पर ये एज क्राइटेरिया छः वर्ष से अट्ठारह वर्ष है। तो ऐसा नहीं कि अठारह जो है छः से चौदह वर्ष के बीच में अगर दिव्यांग भी आ रहे हैं और सामान्य भी आ रहे हैं तो दोनों एक जैसे नहीं, जो दिव्यांग बालक हैं उनको विशेष आवश्यकता की आवश्यकता है, इसलिए वहाँ पर छः से अठारह दिया गया था। जबकि नई शिक्षा नीति जो अभी 2020 में लागू हुई है कस्तूरंग कस्तूरंजन की अध्यक्षता में, तो उनके अनुसार प्रत्येक तीन से अठारह वर्ष तक की आयु के बालक बालिकाओं को निःशुल्क व अनिवार्य शिक्षा की बात कही गई है, तो वो भी इसमें इंक्लूड हो गए। आगे बढ़ते हैं, दृष्टिबाधित दिव्यांग। अब देखो, सॉरी, दिव्यांग बालक किस प्रकार से दिव्यांग, उनमें दिव्यांगता किस प्रकार से हो सकती है उसके बारे में देखो, जो जिनको दिखाई नहीं देता है दृष्टिबाधित भी हो सकते हैं, श्रवण जिनको सुनाई नहीं दे, देता है, बहुदिव्यांगता जिनमें एक या एक दो या दो से अधिक दिव्यांगता है तो उन्हें बहुदिव्यांगता की श्रेणी में आ रही है। अस्थि दिव्यांगता में आगे जो शरीर का कोई हिस्से में अगर जो है कुछ समस्या उत्पन्न होगी तो उसके कारण दिव्यांगता आ सकती है। तो इस तरीके से चार टाइप से दिव्यांग बालक हो सकते हैं, दृष्टिबाधित हो सकते हैं, श्रवण बाधित हो सकते हैं, अस्थि दिव्यांग हो सकते हैं और बहुदिव्यांगता भी उनमें हो सकती है। आगे बढ़ते हैं, अब देखिए लुइस ब्रेल लिपि, लुइस ब्रेल के जो हैं, इन्होंने इस जो दिव्यांगता है देखने से संबंधित थी, यानी कि दृश्य से संबंधित जो दिव्यांगता है उसमें एक क्रांतिकारी परिवर्तन लाए थे। बचपन में ये जो है सामान्य बालक की तरह थे, लेकिन किसी दुर्घटना में इनकी जो है आंखों की रोशनी चली जाती है। उसके बाद इन्होंने दिव्यांग जो कि आंखों से अच्छे से नहीं देख सकते हैं या नहीं देख सकते हैं, उनके लिए एक क्रांतिकारी लिपि का निर्माण करवाया। उस लिपि को ही बोलते हैं ब्रेल लिपि। अब ब्रेल लिपि क्या है? ब्रेल लिपि एक मोटे कागज़ पर लिखी जाती है जिसमें एक नुकीली चीज़ से बिंदुओं को केरा जाता है तथा इन्हीं बिंदुओं पर उंगली के सहारे इसे पढ़ा जाता है। इस विधि को ब्रेल लिपि कहते हैं। देखो, उंगली के सहारे रखा जाता है, उसमें जो है शब्द होते हैं और उनको पहचान, जो हर कोई नहीं पहचान सकता, उनके लिए इनको, इनकी पढ़ाई होती है। जैसे यहाँ पर दिया गया है, ऐसे उभरे हुए जो है वहाँ पर शब्द होते हैं। ब्रेल लिपि का आविष्कार 1821 में फ्रांसीसी नेत्रहीन लुइस ब्रेल ने की थी। उनके नाम पर ही इस लिपि को ब्रेल लिपि कहा जाता है। यह लिपि छह बिंदुओं के उपयोग से चौंसठ अक्षर और चिन्ह वाली लिपि पर आधारित थी। अब यह कंप्यूटर के प्रयोग से भी लिखी जाती है। इसीलिए जो है विश्व में विश्व ब्रेल दिवस 4 जनवरी को मनाया जाता है। इम्पोर्टेंट प्रश्न है कि जो विश्व ब्रेल दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है नव वर्ष की चौथे दिन यानी कि चार जनवरी को मनाया जाता है विश्व ब्रेल दिवस। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं। आगे है अधिगम अक्षमता, तो इससे भी, इस पर भी ध्यान देने की आवश्यकता है। वैसे आप सी टेट utet आपने किया होगा, क्लियर किया होगा, तो वहाँ पर भी इस चीज़ को पढ़ा होगा, फिर भी हम एक चीज़ देख लेते हैं इसमें। तो कुछ विकार हैं वो किससे संबंधित है ये हम ये हमने देखना है। तो देखिए डिसलेक्सिया है, पढ़ने संबंधी विकार है, डिसग्राफिया ग्राफ है तो लेखन संबंधित है, डिसकैलकुलिया कैलकुलेशन यानी गणितीय कौशल से संबंधित है, डिस्फेजिया ये बोलने से संबंधित है यानी बोलने में दिक्कत होती है तो वाक क्षमता संबंधित विकार है। इसी प्रकार डिस्प्रेक्सिया, डिस्प्रेक्सिया है लेखन एवं चित्रांकन से संबंधित है, अफेजिया भाषा संप्रेषण संबंधित है, और डिसऑर्थोग्राफिया है वर्तनी संबंधी विकार है। इसी प्रकार कुछ प्रमुख अधिगम अक्षमताएं और आती हैं, जैसे डिसलेक्सिया आती, पठन कैवल्य जिसे कहते हैं। ये जो सबसे अच्छा आप एग्जाम्पल इसका है, आपने सभी ने मूवी देखी होगी तारे ज़मीन पर, उसमें आपने देखा होगा जो छोटा बच्चा ईशान नाम रहता है उसका, तो उस जो है वो जो है अपने परिवार में, स्कूल में जो हर जगह जो है उसे टीचर्स पेरेंट्स उसे जो है डांटते रहते हैं, आपने देखा होगा उसमें, और बोलते हैं कि ये जो है बिल्कुल चुपचाप रहता है, पढ़ने लिखने में बहुत पीछे है। फिर वहाँ जो है आमिर खान जो टीचर बन के आता है, उससे शुरू शुरू में उसे भी लगता है कि इसी टाइप का है, लेकिन जब वो उसे अच्छे से देखता है, उसका अध्ययन करता है, तो अध्ययन करने के बाद उसे पता चलता है कि ये बच्चे की समस्या बहुत गंभीर समस्या है, क्योंकि उसे अक्षरों को जो है सही से पढ़ने में बहुत दिक्कत होती है। तो डिसलेक्सिया उस रोग का नाम होता है, पठन कैवल्य नाम होता है। तो उसमें क्या होता है, बी, जैसे बी है वो उसको वो डी पढ़ता है, जैसे एस ए डब्ल्यू सौ लिखा है तो उसे वो डब्ल्यू ए एस वॉच पढ़ता है। तो ये एक बहुत बड़ी समस्या है। जब हम भी अपनी टीचर टीचर ट्रेनिंग कर रहे थे, वहाँ भी एक ऐसा बच्चा था, लेकिन उस समय अभी हमें उतना इस अच्छे से पढ़ाया नहीं गया था, मतलब इस बारे में उतना समझाया नहीं गया था। इस अब इसके लिए तो पर्टिकुलर विशेष जो है एजुकेशन ट्रेनिंग होती है, इसके लिए विशिष्ट शिक्षकों की ट्रेनिंग होती है, उसमें उनको बताया जाता है। तो हमको भी लगता था कि ये बच्चा जो है इतना जो है कैसे हो सकता है, मतलब कोई बच्चा इतना जो बिल्कुल वो लिख ही नहीं पा रहा, वो बिल्कुल उसके शब्द ऐसे होते थे मतलब आपकी वो ए बी सी डी जैसे रेंडमली लिखे हों, इस प्रकार से लिखता था वो। तो ऐसे बच्चों को डिसलेक्सिया रोग है, पठन वैकल्य। लेकिन वहाँ पर हमने देखा था क्योंकि जो सामान्य जो टीचर उसे कुल फेल करने में लगे हुए तो वो बता रहे थे दो तीन साल से फेल ही होता आ रहा है। तो लेकिन किसी भी टीचर ने उसे वहाँ से ये बताने की कोशिश नहीं कि इसे ये रोग हो सकता है। हाँ, उससे सिर्फ पेंटिंग अगर आप करवाना चाहें या किसी बोलने वाली चीज़ उसे करवाई जाए तो वो बहुत अच्छा कर सकता है। लेकिन अभी वो समस्या मुझे याद आई तो आपके सामने मैंने बताई। तो देखिए, डिसलेक्सिया पठन कैवल्य का संबंध अब उस वक्त हम जो है ट्रेनिंग करने वहाँ पर गए थे तो हमें भी उतना मौका मिला नहीं उस उस बारे में। तो उस वक्त वक्त हमारी जो है चार महीने की ट्रेनिंग होती थी। तो चलो जो भी है आगे बढ़ते हैं। जो देखिए, डिसलेक्सिया पठन कैवल्य का संबंध बच्चों में धारा प्रवाह पढ़ने की अक्षमता से है। यह भाषा के लिखित रूप, मौखिक रूप एवं भाषाई क्षमता को प्रभावित करता है। इस अधिगम अशक्तता में बालक को पढ़ने में कठिनाई होती है, जैसे वह बी और डी में विभेद नहीं कर पाता है। एस ए डब्ल्यू सौ और डब्ल्यू ए एस वॉच, उसमें भी अंतर नहीं कर पाता है। न्यूक्लियर और अनक्लियर में अंतर नहीं कर पाता है। सी को डी तथा डी को सी लिखता पड़ता है आदि। गणित संबंधी त्रुटियों जैसे गुणा भाग जोड़ घटाने वाले वाले अगर किसी को मैथ्स में बहुत ज़्यादा समस्या उत्पन्न हो रही है तो उस रोग को डिस्कैलकुलिया कहते हैं। अर्थात डिस्कैलकुलिया एक प्रकार का अधिगम संबंधी विकार है जिसका प्रयोग गणितीय कौशल अक्षमता के लिए किया जाता है। आगे बढ़ते हैं, अंतिम स्लाइड है हमारे पास भाषाघात। अब देखो एक रोग भाषाघात भी है जिसे अफेजिया कहते हैं। मस्तिष्क की ऐसी विकृति है, ये देखो ये जो है मस्तिष्क से संबंधित विकृति है जिसमें व्यक्ति के बोलने, लिखने तथा बोले एवं लिखे हुए शब्दों को समझाने या प्रकट करने में अनियमितता, अस्पष्टता एवं स्थायी विकार उत्पन्न हो जाता है। तो ऐसी विकृति या ऐसे अवधान को भाषाघात या अफेजिया कहते हैं। तो ये एक प्रकार से भाषा से संबंधित रोग है। फिर है एक आता है डीसीडी, जिसे डेवलपमेंटल कोऑर्डिनेशन कोऑर्डिनेशन डिसऑर्डर कहते हैं, या इसे डिस्प्रेक्सिया भी इस रोग को कहा जाता है। इससे प्रभावित बच्चों में पढ़ने और लिखने की अक्षमता का खतरा अत्यधिक हो जाता है। तो दोस्तों हमने आज जो है विशेष आवश्यकता वाले अधिगम कर, अधिगमकर्ता के बारे में आपको पर बताया। उम्मीद करते हैं आपको इससे संबंधित जो है जानकारियाँ प्राप्त हुई होगी। आप इससे संबंधित जो है जो जो इम्पोर्टेंट चीज़ें अपने कॉपी में नोट्स बनाइए, उसको आगामी एलटी भर्ती परीक्षा में वो कैसे आपके लिए सहायक सिद्ध हो उसके लिए आप प्रयास कीजिए। अगर इस वीडियो में आपको लगता है कि कोई किसी प्रकार की कोई जो है त्रुटि है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं और हम उसे अगली वीडियो में सही करने की कोशिश करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।